आप सभी का इस वीडियो में स्वागत है। इस वीडियो में आज हम लोग सेव बटन पे micro सेट करना सीखेंगे, जिससे यहाँ पर बिल में दिया गया डेटा आपका डेटा शीट पे सेव हो जाएगा और इसके बाद यहाँ पर जो बिल नंबर दिया हुआ है वो क्या होगा, चेंज होकर छः से सात हो जाएगा। तो चलिए एक बार बटन को प्रेस करके देखते हैं ये कैसे काम करेगा। तो जैसे मैं सेव बटन पे प्रेस करता हूँ, आप देख पाइएगा यहाँ बिल नंबर क्या हो गया, सेवन, सारा फॉर्म क्लियर हो गया आपका डाटा। और देखिए वो डाटा जो मैंने वहाँ भरा हुआ था इस जगह आ गया। तो ये किस तरीके से करना है वो हम लोग देखेंगे। प्रिंट के लिए मैंने ऑलरेडी शॉर्ट वीडियो बनाया हुआ है, आप उस पर जाकर प्रिंट के लिए देख लीजिए कि किस तरीके से बटन और इस पे micro सेट करना है। आज हम लोग सेव पे काम करेंगे, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। इसके लिए आपको क्या करना होगा, तो सबसे पहले ये जो डिटेल्स है, चूंकि आप देख पा रहे हैं यहाँ डेटा इधर उधर दिया हुआ है, जैसे कि यहाँ बिल नंबर, ये सीरियल वाइज कुछ है नहीं इसको, लेकिन हमको डाटा में इस तरीके सीरियल वाइज करना है। तो अगर हम लोग कॉपी पेस्ट वाला काम करते हैं तो बहुत टाइम लगेगा। तो इसके लिए एक छोटा सा ट्रिक अपना सकते हैं कि इसको हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पर इस तरीके से रेफरेंस रखते हुए डेटा को रखना है। जैसे इक्वल टू अगर मैं क्या लिख दूँ सिक्स, तो एक्चुअली यहाँ पर मैंने वाइट कर रखा होगा इसलिए यहाँ पर डेटा नहीं दिख पा रहा है, तो मैं इसको ब्लैक कर देता हूँ। इधर से कुछ डाटा को सेलेक्ट कर लेता हूँ और इसको ब्लैक कर देता हूँ। चलिए, तो यहाँ सिक्स आ गया बिल नंबर। अब इसके बाद अगर हमको क्या चाहिए, डेट चाहिए, तो इस तरीके से डेट। फिर अगर हमें नेम चाहिए तो नेम को ये सीरियल वाइज करने के लिए बस इक्वल लगाकर आपको क्या करना है, इस तरीके से सीरियलाइज सीरियलाइज कर लेना है। फिर इक्वल टू यहाँ पर माउस। अब देखिए यहाँ पर कहाँ तक हमारे पास टोटल यहाँ सीरियल नंबर टेन तक जाएंगे, तो टेन तक ये प्रोसेस ना करके हम लोग इसका कोई दूसरा उपाय भी लगा सकते हैं शॉर्टकट। जैसे कि मैं यहाँ पर अगर लिख दूँ, यहाँ आप देख पा रहे हैं कि माउस का जो एड्रेस है वो है सी टेन, तो मैं यहाँ जाके सी टेन लिख देता हूँ। और इसके बाद आप देख रहे हैं क्वांटिटी का जो है ये हमारा डी टेन है, तो यहाँ मैं डी टेन लिख दिया। बस इतना लिखने के बाद मैं इसे क्या करूँगा, कहाँ तक हम लोग का ये जाना चाहिए, ये हमारा जाएगा नाइनटीन तक, सी नाइनटीन। तो मैं इस तरीके से ड्रैग करूँगा फोर्टीन डी फिफ्टीन से लेकर नाइनटीन, ये चला गया। इसके बाद अब इस डाटा को सेव करने के लिए, टोटल को सेव करने के लिए इक्वल टू यहाँ पर मैंने लगा दिया टोटल, क्योंकि फॉर्मेट पेंटर का यूज़ करके इधर भी मैं ब्लैक कर लेता हूँ। फिर इक्वल टू सी नाइनटीन और यहाँ सी डी नाइनटीन। चलिए ये हो गया। अब इसमें क्या करें, इक्वल का साइन लगाना है, तो इसके लिए ट्रिक मैंने शॉर्ट वीडियो में ऑलरेडी बताया हुआ है। बस इस डाटा को पूरा आप सेलेक्ट कर लीजिए, फाइंड पे जाइए, रिप्लेस पे क्लिक कीजिए। यहाँ सी को हम क्या करेंगे, इक्वल टू सी से रिप्लेस कर देंगे, रिप्लेस ऑल।
तो यहाँ दस रिप्लेसमेंट हो गया और इसी तरीके से डी को रिप्लेस कर देंगे इक्वल टू डी से और रिप्लेस ऑल कर दिए। तो इस तरीके से हमारे पास डाटा आ गया। अब इसके बाद, अब इसका क्या बेनिफिट होगा, जैसे ही मैं यहाँ पर माउस चूज़ किया और यहाँ क्वांटिटी लिखा तो अगला इसमें डिटेल ये फिल हो जाएगा। अब यहाँ जीरो जीरो आ गया, ये बढ़िया दिख नहीं रहा, तो इसके लिए क्या करेंगे, तो इसके लिए हम ऐसा कर सकते हैं। तो यहाँ इक्वल टू हम लोग इफ लिखते हैं कि ये सेल अगर इक्वल्स टू क्या होगा, ज़ीरो होगा तो ब्लैंक रहेगा, अदरवाइज क्या होगा, ये वैल्यू आएगा। तो इस तरीके से आप देखिए आ गया। फिर यहाँ पे क्लिक करके हम लोग ऐसे ड्रैग कर देते हैं और ये आपका इस तरीके से आ गया। अब क्या कर तो अब क्या करना है, हम लोगों को इसका एक नाम देना है। तो इस पूरे रेंज का नाम मैं रख देता हूँ, इसका नाम यहाँ पर मैं रख देता हूँ सेव बिल नाम से, ठीक है। सेव बिल नाम से इसको रख दिया मैंने। और चूंकि मैं एक बार कॉपी और एक बार पेस्ट करूँगा, क्योंकि एक्चुअली कॉपी करने से ये फॉर्मूला आ जाएगा, इसलिए यहाँ से लेकर यहाँ तक का जो है डाटा इसको सेलेक्ट करके सेलेक्ट करके यहाँ रख देते हैं सेव डाटा। मैंने एस डी एस डी नाम से मैं इसे सेव कर दिया। तो ये नाम सब याद रखना है क्योंकि micro रन करते समय हम हम लोग इस चीज़ों को यूज़ करेंगे। तो अब micro को हम लोग स्टार्ट करते हैं। तो micro स्टार्ट करने के लिए आपको जाना होगा व्यू पे। micro पे जाने के बाद यहाँ रिकॉर्ड micro का जो ऑप्शन दिया गया है इस पर क्लिक कीजिए। यहाँ micro का जो भी नाम रखना चाहते हैं वो रख दीजिए, सेव बिल डाटा, और ओके कर दिए। अब क्या करना है, इस डाटा को आपको वहाँ ले जाना है। तो सबसे पहले क्या करेंगे, तो अभी हम लोगों को सबसे पहले यहाँ क्लिक करना है, सेव बिल लिखकर एंटर दबाएं, जिससे कि ये डाटा सेलेक्ट हो गया। ये जो भी हम लोग स्टेप कर रहे हैं वो रिकॉर्ड हो रहा है micro में। अब इसको रिकॉर्ड हो रहा तो ये स्टेप रिकॉर्ड हो गया कि यहाँ लिख के हम लोग सेव बिल लिखे थे, ये रिकॉर्ड हो गया। अब क्या करेंगे, होम पे जाके कॉपी में क्लिक कर लिए। अब इसके बाद हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पर एस टी सेव डाटा पे गए, यहाँ जाके हम लोग क्या करेंगे, इसको पेस्ट कर देंगे। तो यहाँ पर डाटा आ गया, लेकिन पेस्ट करने के लिए ध्यान रखना हम लोग को यूज करना पेस्ट वैल्यू, और पेस्ट वैल्यू किया तो वैल्यू के फॉर्म पे आ गया। अब इसके बाद इस डाटा को कॉपी करेंगे। अब डाटा शीट पे गए, ये सारे स्टेप्स रिकॉर्ड हो रहे हैं। यहाँ क्लिक किए, राइट क्लिक करेंगे, और यहाँ या तो हम लोग पेस्ट पे जाके किस पे क्लिक पेस्ट ट्रांसपोज पे क्लिक करेंगे तो डाटा इस तरीके से आ जाएगा। आने के बाद आपको यहाँ क्लिक करके क्या करना है, एक रो इंसर्ट करना है। तो यहाँ से हम लोग इंसर्ट रो पे गए और इसके बाद कर्सर को वापस यहाँ रख दिए। अब डाटा हम लोग सीट वन पे आ जाते हैं, यहाँ से डाटा को क्लियर करेंगे। तो ये डिलीट, अब क्या करना है, इस तरीके से सेलेक्ट कर लिया, फिर इस पूरे डेटा को यहाँ टेन डेटा जो होगा इसको डिलीट कर दिया और वापस हम लोग यहाँ पर आकर स्टॉप हो जाएंगे। तो ये स्टेप्स जो भी हुआ ये रिकॉर्ड हो गया। अब क्या करना है, वापस व्यू पे जाकर micro पे जाकर स्टॉप पे क्लिक कर दीजिए, ये स्टॉप हो गया। अब इसके बाद हम लोगों को ये सारा प्रोसेस को अब क्या करना है, सेव वाले बटन पे अप्लाई करना है। बहुत ही आसान है। इसके लिए आपको सेव बटन पे राइट क्लिक करना होगा और ये सेव बटन लाना कैसे है, डेवलपर टैब इनेबल करना होगा। इसके लिए फाइल पे जाइए, यहाँ पर आपको ऑप्शंस मिलेगा, ऑप्शंस में कस्टमाइज रिबन का ऑप्शन मिलेगा और यहाँ से बस आपको डेवलपर टैब ऑप्शन को टिक कर देना और ओके। तो ऐसा करते ही आपके पास डेवलपर टूल आ जाएगा, यहाँ टैब आ जाएगा। इसके बाद इंसर्ट के जरिए आप यहाँ से बटन्स लगा सकते हैं। तो इस तरीके से बटन लगा लिया। अब इस पर राइट क्लिक करना है, असाइन micro पे जाकर यहाँ पर मैंने ऑलरेडी बनाया हुआ है, इस नाम से बनाया था सेव बिल डाटा, इस पर क्लिक करके क्या करेंगे, ओके करेंगे। तो इस पर अब क्या हो गया, ये micro असाइन हो गया। जैसे ही क्लिक करेंगे ये स्टेप्स जो हमने किया था वो रिकॉर्डेड स्टेप्स ऑटोमेटिक होगा और डाटा सेव होगा। तो इतना करने के बाद चलिए करके देता है एक्चुअली हम काम कर रहा है या नहीं कर रहा। तो यहाँ पर मैं एक के के रख दिया, एड्रेस में पत्रातू, और यहाँ कुछ प्रोडक्ट चूज कर लेते हैं। और ये फॉर्मेट तो आप लोग यूज़ कर लीजिएगा, किस तरीके से ड्रॉप डाउन मेनू बनाना है, किस तरीके से हम लोग काउंट है, ये सब सीरियल नंबरिंग के लिए फार्मूला यूज करेंगे, ये सब शॉर्ट वीडियोस में मेरा दिया हुआ है, कैसे वी लुकअप को यूज़ करना है। तो आप देख पा रहे हैं कि इस तरीके से डाटा क्या हो रहा है, यहाँ पर आ गया। अब आपको सेव बटन पे क्लिक करना है। तो सेव बटन पे क्लिक करते ही आपने देखा कुछ स्टेप्स यहाँ परफॉर्म हुए बहुत तेजी से, और ये स्टेप्स क्या हो गया, जो हम लोगों ने रिकॉर्ड किया था वही स्टेप्स परफॉर्म हुआ। अब देखिए यहाँ बिल नंबर क्या आ गया, एट आ गया। अब डाटा में जाके देखिए यहाँ पर आपका सात का जो डिटेल हम लोगों ने भरा था, एक एक पतरातू, ये सब, ये डेटा फिल हो गया। तो इस तरीके से आसानी से आप क्या कर सकते हैं, एक ऑटोमेटेड बिल को सेव करने का एक micro तैयार कर सकते हैं। और बाकी ये सब जो दिख रहा है इसको बस सिंपली आप क्या कीजिए, सेलेक्ट कीजिए और राइट क्लिक करके इसे हाइड कर दीजिए। तो एक परफेक्ट आप क्या कर सकते हैं, इस तरह का बिल बना सकते हैं। इसको और भी बेहतर किया जा सकता है, जीएसटी लगा सकते हैं और भी बिल का फॉर्मेट को और बेहतर बनाइए और आसानी से काम कीजिए। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए। धन्यवाद।